हे विनर्स, क्या आप जानते हो लगभग 63% लोग, जो कि मैं जानता हूं कि एक बहुत बड़ा नंबर है, सिर्फ एक चीज की वजह से अपनी लाइफ में मैसिव सक्सेस को हासिल नहीं कर पाते और पूरी जिंदगी उनको ये रियलाइज ही नहीं होता कि हमारे साथ कोई ऐसी प्रॉब्लम या ऐसा चैलेंज था जिसको ओवरकम किया जा सकता था। और इस एक चीज का नाम है imposter syndrome. I am sure कि बहुत से लोगों ने इसके बारे में सुना भी नहीं होगा कभी। नहीं, ये कोई साइकोलॉजिकल या मेंटल इशू नहीं है, बल्कि एक रियल लाइफ का एक ऐसा चैलेंज है जिसको समझा अगर जाए, थोड़ा सा जाना जाए, तो हम इसको ओवरकम कर सकते हैं। अच्छा, इसमें क्या होता है, सबसे पहली चीज कि इंसान self-doubt की अनवर्दीनेस की स्टेट में रहता है। वो कितनी भी बड़ी सक्सेस को हासिल कर लेगा ना, उसको लगेगा नहीं यार मैंने तो किया नहीं, क्योंकि उसको लगता है कि मैं तो वर्थ रखता ही नहीं हूं, अपने ऊपर ही डाउट करता है, मैं नहीं कर सकता, मुझसे नहीं होगा, मुझसे लोग क्यों मिलेंगे, मेरी बुक क्यों खरीदेंगे, मैं कहां लोगों को बता पाऊंगा, मैं कैसे वीडियो बना पाऊंगा, मैं कैसे करूंगा। सक्सेस मिल भी जाएगी, कुछ हासिल भी कर लिया होगा, उसके बाद भी इन लोगों को लगता है कि नहीं मैंने नहीं किया, कोई आउटसाइड फैक्टर की वजह से हो गया होगा, मैं शायद लकी हूं इस वजह से हो गया, या ये तो सबके साथ ही हो जाता होगा, मैंने क्या स्पेशल किया, या किसी और का इसमें हाथ है। तो यानी कि एक ऐसी स्टेट जिसमें अपने आप को अनडिजर्व्ड मानना, अपनी स्किल को, अपने टैलेंट को अंडर एस्टिमेट करना, और हमेशा ये समझना कि मैं कुछ खास नहीं उतना, बल्कि दूसरे लोग मुझसे कहीं ज्यादा बढ़िया हैं, चाहे उनको कुछ ना आता हो फिर भी लगता है कि नहीं यार वो उनको कुछ बहुत ज्यादा पता है। अपनी सक्सेस को सैबोटाज करता रहता है, उसको लगता है मेरी सक्सेस एक बबल है जो बहुत जल्दी फूटने वाली है, क्योंकि मैं तो डिजर्व करता नहीं हूं, मेरे पास तो उतना कुछ एबिलिटी थी नहीं, पता नहीं कैसे मिल गई, तो ये सक्सेस फूट ना जाए कहीं। और इसमें एक इंसान लगातार नेगेटिव सेल्फ टॉक करता रहता है अपने साथ, लगातार। और इसमें सबसे बड़ा भाव जो एक इंसान के मन में आता है, जो रिसर्चर बताते हैं, वो होता है परसीव्ड फ्रॉडुलेंस का, कि कहीं मैं लोगों को धोखेबाज तो नहीं लग रहा हूं, कहीं मैं किसी के साथ चीटिंग तो नहीं कर रहा हूं, कहीं अपने अपनी सामान बेचते हुए लगे कहीं यार मैं कोई धोखा तो नहीं दे रहा किसी को, लोगों से पैसे ले लिए मैंने तो, या ये सामान कैसे बेचूंगा, या मैंने ये बात बता दी कोई लोगों को ज्यादा पता हुआ तो वो लगे, उनको लगेगा ये तो चीटर है। मैं बहुत से ऐसे लोगों को जानता हूं जो सिर्फ इस वजह से वीडियोस नहीं बना पा रहे हैं कि उनको लग रहा है कि मुझसे ज्यादा दूसरों को पता है और मैं बताऊंगा तो लगेगा इसको क्या पता है, या ये तो ये कहीं ना कहीं imposter होने का भाव है जिसको परसीव्ड फ्रॉडुलेंस कहा गया, कि इंसान को लगता है कि मैं फ्रॉड कर रहा हूं, चीटिंग कर रहा हूं, दूसरे के साथ धोखा दे रहा हूं, गलत कर रहा हूं, क्योंकि मैं वर्दी हुई नहीं कुछ बताने का, करने का, बेचने का। बहुत बड़ी you know एक प्रॉब्लम है जिसको अगर ओवरकम नहीं किया हमारी सक्सेस को खा जाती है। तो आपके अंदर अगर कभी भी अनवर्दीनेस की या self-doubt की फीलिंग आई हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो सकता है, क्योंकि हो सकता है ये imposter syndrome आपकी भी जिंदगी में आपकी सक्सेस को आने से कहीं ना कहीं रोक रहा हो। इसलिए वीडियो पूरा जरूर देखिएगा।
अमेजिंग बेनिफिट्स ये आपको दे सकता है। और हाँ यार, आगे बढ़ूं इससे पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। बड़ी ही शिद्दत से ये कंटेंट तैयार करता हूँ और अगर वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो बताया ज़रूर करो, अच्छे लगते हैं तो ही, नहीं लगते तो दूसरा बटन बाजू में मौजूद है, देश आज़ाद है, आप उसको प्रेस कीजिए, लेकिन अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए। मेरा सिर्फ इतना ही मतलब है। इंतजार रहेगा आपके लाइक्स का या डिसलाइक्स का। इसमें थोड़ा सा आगे बढ़े, पहले मैं ये बताऊंगा कि ये होता कहाँ, कहाँ से डेवलप कहाँ से हो जाता है ये। सबसे पहले तो ये देखो जेनेटिकली डेवलप हो जाता है कि हमको जीन्स ही ऐसे मिले कि हमारी फैमिली का जो हायरार्की थी वही ऐसी थी। दूसरा ये डेवलप होता है उन बच्चों में जिन फैमिलीज में बहुत ज़्यादा जेंडर स्टीरियोटाइप्स होते हैं और स्पेसिफिकली लड़कियों के साथ जहां पर बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है, भेदभाव किया जाता है। बहुत सी फैमिलीज में लड़की को रियलाइज करवाया जाता है कि तू लड़की है, उसके बिल्कुल आंखों के सामने सामने उसके भाई को बहुत सारी फैसिलिटीज मिलेंगी, बहुत सारी चीजें मिलेंगी, लेकिन उसको ये रियलाइज करवाया तू बाहर नहीं जा सकती क्योंकि तू लड़की है, ये कर सकता है क्योंकि ये लड़का है, ये कोई चीज लेगा, बाइक लेगा क्योंकि ये लड़का है, क्योंकि तू लड़की है, क्योंकि तू तो पराए घर में जाने वाली है। तो उसको ट्रीटमेंट ऐसा मिलता है कि वो अनवर्दीनेस की फीलिंग को डेवलप कर लेती है लड़की। तीसरा ये होता है एक्सट्रीमिज्म की वजह से। कई पेरेंट्स बहुत ज्यादा एक्सट्रीमिस्ट होते हैं, प्यार करेंगे तो इतना पैम्पर करेंगे, इतना पैम्पर करेंगे कि वो बच्चा अपने स्किल्स को, अपने टैलेंट्स को कभी निकाल ही नहीं पाएगा, पहचान ही नहीं पाएगा। और एक्सट्रीमिज्म का दूसरा एंड जो है वो ये कि कई जगह पर इतना ज्यादा बच्चे के साथ दुर्व्यवहार होता है, गुस्सा होता है, मारपीट होती है, डांटा जाता है, सारा सारा दिन उसको एक पनिशमेंट के मोड में ही रखा जाता है। उन बच्चों में imposter syndrome डेवलप हो जाता है क्योंकि उनके अंदर वर्दीनेस की फीलिंग ही नहीं आती, उनको मैं कैसे कुछ कर सकता हूँ। एक और बहुत बड़ा रीजन है आजकल, ये है सोशल मीडिया, कि हम सोशल मीडिया पर जितना ज्यादा कंपैरिजन करते हैं उतना ज्यादा ये हमारे अंदर डेवलप हो जाता है, क्योंकि दूसरों को देख करके खुद को हम हमेशा लो रखते हैं। हम हमेशा दूसरों को देख करके अपने आप को क्या बोलते हैं उसको, इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स में आते रहते हैं। और ये आजकल सोशल मीडिया की गलती नहीं है, गलती उन लोगों की है जो दूसरों के कुछ जिंदगी की एक आध परसेंट इमेज को देख के, यानी साल में खींची गई एक आधी फोटो को देख के अपने पूरे 365 दिन को आग लगा लेते हैं। एक और रीजन इसका बहुत बड़ा होता है कि जो लोग हाईली एम्बिशियस होते हैं ना, उनके साथ ये चीज डेवलप हो जाती है। और ये जो हाईली एम्बिशियस लोग होते हैं इनको बहुत बड़े-बड़े चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं, जो नेक्स्ट वीडियो मैं इसी चीज पर बना रहा हूं कि वो हाईली एम्बिशियस लोग, अगर आप ड्रीमर हैं, अगर आप एम्बिशियस हैं, अगर आपके बहुत बड़े-बड़े सपने हैं, तो कई चैलेंजेस हैं आपकी लाइफ में जो पता भी नहीं है, जिनको अगर ओवरकम कर लिया तो मैं कहता हूं जिंदगी बड़ी ब्यूटीफुल हो जाएगी। नेक्स्ट वीडियो उस पर आएगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मेरे दोस्त, बेल आइकन को प्रेस कर देना। अब क्या आप जानते हैं 5 तरह के इम्पोस्टर्स होते हैं? ये imposter syndrome 5 अलग-अलग तरीके से रिसर्च ऐसा बताती है कि लोगों को होता है, जिसमें सबसे पहला है द परफेक्शनिस्ट, जिसको बोला जाता है। बहुत लोगों के बारे में सुना होगा ना कि ये परफेक्शनिस्ट है, चीजों को परफेक्ट करने में लगा रहता है। ऐसा जरूरी नहीं है कि हर एक परफेक्शनिस्ट imposter हो, लेकिन हर एक imposter परफेक्शनिस्ट जरूर से जरूर हो जाता है।
एक इंसान को यह भाव आता है कि जब तक मैं इसको परफेक्ट नहीं कर लेता, उसको और ज्यादा बेहतर नहीं कर लेता, तब तक लॉन्च नहीं करूंगा, तब तक वीडियो नहीं बनाऊंगा, तब तक प्रपोज नहीं करूंगा, तब तक ये जो है अटेम्प्ट नहीं करूंगा किसी एग्जाम का, जब तक बिल्कुल तैयारी नहीं पूरी कर लेता, क्योंकि उसको लगता है कि दूसरे लोग मुझसे ज्यादा बढ़िया हैं, मैं तो उतना बढ़िया नहीं हूं। तो अगर मुझे बढ़िया होना है तो मुझे चीजों को परफेक्टली एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। और परफेक्ट कभी कोई नहीं होता, कोई नहीं होता। Practice makes a man perfect गलत है, practice makes a man better. दूसरी तरह के imposter होते हैं सुपर वुमेन या सुपरमैन, कि ये कुछ ज्यादा करना चाहते हैं, मतलब इतना ज्यादा काम करना चाहते हैं, वर्कोहॉलिक हो जाते हैं कि लोगों को ये प्रूव कर सकें कि मैं imposter नहीं हूं जी, मतलब मैं फ्रॉड नहीं हूं, मैं देखो कितना ज्यादा काम कर रहा हूं, बहुत सारा सारा दिन लगा रहता हूं, देखो कितना कितना कितनी मेहनत करता हूं देखो। नेक्स्ट तरह का imposter होता है द नेचुरल जीनियस, जिसको बोला जाता है। इसमें ये बिल्कुल सिमिलर है परफेक्शनिस्ट से, लेकिन थोड़ा सा फर्क है क्योंकि परफेक्शनिस्ट चीजों को परफेक्ट करने में लगा रहता है, नेचुरल जीनियस अपने आप को जीनियस प्रूव करने में लगा रहता है कि मैं जीनियस हूं, इसलिए वो इतना ज्यादा इनपुट डालता है और अगर नहीं करता तो उसको stress का, फ्रॉडुलेंट का भाव आना शुरू हो जाता है कि मैंने तो ये किया ही नहीं, मुझे तो इसको एकदम जीनियस तरीके से कर लेना चाहिए था। एक और तरह का imposter होता है, इसको बोलते हैं द सोलोइस्ट. सोलो, जैसे कि नाम बता रहा है, सोलो मतलब सिंगल वो चलना चाहता है, क्योंकि अगर ये इंसान किसी दूसरे से हेल्प लेगा तो भाई अपनी वर्थ को कैसे प्रूव करेगा? इसको तो अपनी वर्थ को प्रूव करना है, तभी तो ये परफेक्शन के चक्कर में लगा हुआ है, तभी तो जो है ये जीनियस बनना चाह रहा है। तो आप देखोगे ये, ये इंसान बहुत से काम खुद करना चाहेगा। इनफैक्ट ऐसा बोला जाता है कि ये लोग एक टीम भी डेवलप नहीं कर पाते हैं अच्छी तरह, और अगर करते हैं तो उनसे काम नहीं लेते, क्योंकि इनको लगता है कि पता नहीं अगला बंदा ढंग से करेगा कि नहीं, जैसी शिद्दत से मैं काम करता हूं वैसे उसने ना किया तो, तो ये सारा दिन उसके सिर पे बैठे रहेंगे टीम के, ना वो बेटर परफॉर्म कर पाएगा और ना ये, अ, कुछ अच्छे से एग्जीक्यूट कर पाएंगे, क्योंकि सोलो इनको हर काम खुद से करना है, सब चेक खुद करना है, वो मैं भी ये देख लूं, मैं भी ये कर लूं, मैं इसमें भी हाथ डाल लूं, उसमें भी ये कर लूं, तो ये सोलोइस्ट भी बन जाते हैं और हर काम को खुद से एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, जिस वजह से jack of all master of none बन जाता है इंसान। Last but not the least, पांचवी तरह का imposter होता है the expert impostor. The expert ये चाहता है कि मैं तब लोगों के सामने आऊं, लोग तो लोगों को तब बताऊं जब मैं एक्सपर्टाइज कर लूं, परफेक्शन नहीं। परफेक्शन में कोई डिग्री की जरूरत नहीं होती, काम को करने से परफेक्शन आती है। लेकिन इसमें इनको लगता है कि मैं कोई एक्सपर्टाइज कर लूं, मैं लोगों को बताने से पहले कोई डिग्री कर लेता हूं, मैंने लोगों को कुछ सिखाना है तो मैं जो है इससे पहले कोई सर्टिफिकेशन कर लेता हूं, कहीं कोर्स कर लेता हूं, ताकि लोगों को चीट ये ना लगे कि मैं फ्रॉड कर रहा हूं, मेरे पास देखो सर्टिफिकेट है। इनको जानकारी पूरी हो गई, इनके पास इंफॉर्मेशन नॉलेज पूरी है, लेकिन ये फिर भी चाहते हैं कि मैं मास्टर लगूं किसी चीज का, है ना, और उसके लिए मेरे पास प्रमाण होने चाहिए, प्रूफ्स होने चाहिए। तो इसके सॉल्यूशन को जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इसके सॉल्यूशन में सबसे पहली चीज जो हमको इस imposter syndrome से बाहर निकाल सकती है वो सबसे पहली चीज है अवेयरनेस। और ऐसा कहा जाता है कि realisation is the biggest solution. ये वीडियो को मैंने इसलिए इतना स्ट्रेच किया है ताकि इसको हम सबसे पहले तो जरूरत है समझने की कि हाँ मेरे अंदर ये चीजें हैं, क्योंकि ये कोई मेंटल और साइकोलॉजिकल इशू नहीं है, ये एक रियल लाइफ प्रॉब्लम है। तो इसको समझने से ही, well begun is half done, समझने से ही आधा काम हो जाता है कि यार, क्योंकि अगली बार जब आप परफेक्शनिस्ट बनना चाहोगे, परफेक्शन के चक्कर में लगोगे, अपने आप को वर्दी नहीं मानोगे, तो आपको पता लगेगा कि वर्दी तो मैं हूं, लेकिन ये छोटा सा imposter syndrome जो मेरे अंदर बैठा है ये मुझे ये रियलाइज करवा रहा है कि तू वर्दी नहीं है। क्योंकि मेरे साथ, क्योंकि मैंने इसलिए वो सिम्टम्स भी बताए, मैं चाहता तो वीडियो को जल्दी रैप अप कर सकता था, इसलिए सिम्टम्स बताए, इसलिए बताया कि क्यों होता है, ताकि ये इंसान समझ सके कि मेरे साथ ऐसा इसलिए हो रहा है कि बचपन में मेरे साथ ऐसा डिस्क्रिमिनेशन हुआ, या मेरे पेरेंट्स बहुत ज्यादा एक्सट्रीमिस्ट थे, या मैं सोशल मीडिया कंपैरिजन में बहुत जल्दी आ जाता हूं। तो सबसे पहली चीज है awareness. Well begun is half done. तो यहां से शुरुआत करो, अवेयरनेस के साथ देखो अपनी हर उस एक्ट को कि कहीं इसमें कोई imposter वाली फीलिंग तो नहीं है। अगर है तो समझ लेना कि ये तो मेरे माइंड का एक इल्यूजन है, मेरा माइंड ये गलत फहमी क्रिएट कर रहा है, एक्चुअल में ऐसा है नहीं। नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको अपनी फीलिंग्स को शेयर करना है किसी लव्ड वन के साथ, अपने किसी दोस्त के साथ, वो जो आपको समझ सकता हो। जब भी आपको अनवर्दीनेस की फीलिंग आए, self-doubt आए, नेगेटिव सेल्फ टॉक आपके माइंड में चले, या फिर कोई फ्रॉडुलेंट या ऐसा कोई भाव आपके अंदर आए कि मैं चीटिंग तो नहीं कर रहा, कुछ गलत तो नहीं कर रहा, तो इसको वॉमिट आउट करो, बाहर निकालो। मैंने देखा है कि जिस भी इंसान ने अपने अंदर चीजों को रखा वो या तो गलत डिसीजंस की तरफ चला जाता है या कोई बीमारी लगा लेता है। तो वेंट आउट करो, इस चीज को बाहर निकालो। इससे ओवरकम करने का नेक्स्ट जो सबसे अच्छा तरीका है वो है सेल्फ असेसमेंट। असेस योरसेल्फ, अपने आप को असेसमेंट अपना कीजिए। और इसका सबसे अच्छा तरीका है लिखना कि आप किन किन चीजों में अच्छे हो, what you are good at, वो लिखो कि ये मैं इसमें अच्छा हूं। क्योंकि हमने अपनी अनवर्दीनेस की फीलिंग को इतना ज्यादा अपने न्यूरॉन्स में, सबकॉन्शियस में सेटअप कर लिया है कि किसी भी चीज में हम अपने आप को वर्दी नहीं मानते हैं। तो किन चीजों को अच्छा, किन चीजों में अच्छे हो आप वो लिखो। क्या क्या आपकी अचीवमेंट्स हैं पास्ट में जो कि वो आप लिखो और देखो कि क्या वो सारी दुनिया कर रही है अचीवमेंट्स। नहीं, आप देखोगे आपके पास कुछ अलग टैलेंट है, कुछ अलग स्किल है, आप में कुछ बहुत बढ़िया है, लेकिन आप उसको रिकॉग्नाइज नहीं कर रहे हो, उसको अंडर एस्टिमेट कर रहे हो। तो लिखो मैंने ये अचीव किया, मैंने ये किया, मैंने इस चीज को बहुत बढ़िया तरीके से किया, मैंने ये वाली स्किल को सीखा, ये वाले टैलेंट को मैंने बहुत ज्यादा अपने शार्पन किया, इस एबिलिटी को अपनी डेवलप किया। तो write it down, self assessment करो अपना, what you are good at, किस चीज में अच्छे हो। नेक्स्ट है आपको बेबी स्टेप्स लेने होंगे छोटे छोटे। अपना रोज का एक एग्जीक्यूशन रोड मैप बनाओ कि आज मुझे ये जो मैंने you know तीन वीडियो, तीन, तीन लाइंस लिखी हैं जो मैं बहुत दिन से सोच रहा था कि अपनी बुक पब्लिश करूंगा उसके लिए, तो आज ये तीन लाइंस को मैं ट्वीट कर देता हूं ट्विटर पे, लोगों को बता देता हूं कि देखो मैंने ये बढ़िया लिखा, या whatever the thing is. मैंने एक एग्जांपल दिया है, किसी भी चीज को आप इस फ्रेम में सेट कर सकते हो। बेबी स्टेप्स लो, डेली का एक एग्जीक्यूशन प्लान बनाओ कि आज मैं ये एग्जीक्यूट करूंगा, चाहे छोटा ही सही।
नेक्स्ट, कंपैरिजन को बिल्कुल छोड़ दो कुछ दिन के लिए। कंपैरिजन अच्छा है या बुरा है इस पर कभी किसी और दिन बात करेंगे, लेकिन अभी ये बोल रहा हूँ कि कंपैरिजन को छोड़ दो, क्योंकि कंपैरिजन से जो imposter है ना वो अनवर्दीनेस की ही फीलिंग लेता है। ऐसा नहीं है कि कोई एक चीज दो लोगों को समान भाव देती है, नहीं, दोनों को अलग-अलग भाव देती है। यही कंपैरिजन किसी को बूस्ट दे सकता है, एड्रेनल रश दे सकता है, किक दे सकता है और किसी को डिप्रेशन दे सकता है। तो जो imposter है उसको अभी कंपैरिजन नहीं करना कि दूसरे कैसे हैं, वो कितना बढ़िया कर रहे हैं, कौन लाइफ में कितना सक्सेसफुल हो गया, किसकी इनकम कितनी ज़्यादा हो गई। तो इसके लिए कई लोग तो ये भी बोलते हैं इसमें कि जो सोशल मीडिया है उसको भी थोड़ा सा मॉडरेटली यूज़ करो, ज़्यादा लोगों को नहीं देखो, क्योंकि सोशल मीडिया पे लोग अपनी लाइफ का सिर्फ वो zero zero point zero zero one percent ही दिखा रहे हैं जो दिखाने लायक है। किसी का कुछ अच्छा होते हुए दिखा भी तो भी हाँ ठीक है, वो अपनी लाइफ में बढ़िया कर रहा है और मैं भी अपनी लाइफ में बढ़िया कर रहा हूँ। स्टॉप कंपेयरिंग कॉन्शियसली, अपने माइंड को ये सिग्नल दो कि मुझे कंपेयर नहीं करना है किसी से कुछ दिन के लिए, जब तक कि मैं इन चीज़ों को अच्छे से ऑब्जर्व नहीं कर लेता। और सुपर वुमेन सुपरमैन नहीं बनना है, सोलोइस्ट नहीं बनना है कि मुझे अकेले ही सब कुछ करना नहीं, हेल्प मांगो जब उसकी ज़रूरत है तो। हम एक सोसाइटी में रहते हैं, एक समाज में रहते हैं, हमारी एक पर्टिकुलर एक्सपर्टाइज हो सकती है। मैंने कई बार ये चीज़ बात की है आपके साथ कि जिसने मास्टरमाइंड ग्रुप क्रिएट करने पे काम किया ना, यानी जिसने अपनी एक्सपर्टाइज को समझा, अपने स्किल और अपने टैलेंट को समझा और बाकी चीजें दूसरों के साथ डेलीगेट की कि मुझे ये अच्छे से आता है, ये मैं करता हूं, दूसरा काम तुम करो। अपनी एक टीम हायर की, चाहे वो बार्टर से फ्री में ही की हो कि तुम मेरे लिए ये करो और मैं तुम्हारे लिए दूसरा ये काम कर देता हूं, अगर पैसे नहीं खर्चने हैं तो, जस्ट गिविंग एन एग्जाम्पल। तो कहने का मतलब ये है कि सोलोइस्ट नहीं बनना है, लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटीज दो। और आपके लिए भी जब कोई एक्सपर्ट कोई काम को करेगा तो एक तो वो काम बढ़िया होगा, दूसरा आप अपने प्राइम टास्क पे फोकस कर सकोगे। और एक बहुत बड़ी चीज जिस पे आपको ध्यान देना है वो ये कि एक्सपर्ट इंसान सिर्फ डिग्रीज लेने से ही नहीं होता। और ये कोई, अगर मैं कोई एक एग्जाम्पल दूं ना कि ये एक एग्जाम्पल है तो आप डाउट कर सकते हो, लेकिन मैं आपको लाखों करोड़ों ऐसे एग्जाम्पल दे सकता हूं जिन्होंने चीजों को क्रिएट किया है इंस्टेड ऑफ कि उसकी खुद से वो डिग्री लें। मार्क जुकरबर्ग कोई डिग्री लेने थोड़ा गया होगा यार कि मैं एक्सपर्टाइज कर लेता हूँ, नहीं, अपने प्रैक्टिस की, अपना काम किया, सीख गया। जेके रोलिंग हैरी पॉटर बनाने से पहले क्या वो गई होगी कोई जादू मंत्रालय में <laughs> कि यार मुझे ये विंगार्डियम लेवियोसा की डिग्री दे दो या हॉगवर्ट्स चलाने का वो, नहीं। तो लोग जो ज्यादा करने में, एग्जीक्यूशन में विश्वास रखते हैं ना, वो लोग ज्यादा तरक्की करते हैं। अब मेरा ये मतलब नहीं है कि डिग्रीज लेने वाले उतना ज्यादा लाइफ में वो नहीं करते, लेकिन कहने का मतलब है कि डिग्री अगर आप एजुकेशन के लिए ले रहे हो बहुत बढ़िया, लेकिन अगर आप वैलिडेशन के लिए ले रहे हो तो ये बढ़िया नहीं है, बल्कि उससे ज्यादा आपकी स्किल और टैलेंट काम कर जाते हैं। और लास्ट में यार ये रिकॉग्नाइज करो कि ये कॉमन एक्सपीरियंस मुझे हो रहा है, ये कोई ऐसा नहीं है कि मुझे कुछ अलग से हो गया जो मैंने ये आज ये वीडियो में बताया कि मेरे साथ तो अरे यार इम्पोस्ट, ये पता नहीं नई चीज़ पता चली imposter हो जाता, नहीं, एक बड़ा कॉमन एक्सपीरियंस है। मैं भी कहीं ना कहीं इसका शिकार रहा हो सकता हूँ, आप भी हो सकते हो, आपके आसपास का हर इंसान। जब 70% लोग रिसर्च बता रही है कि imposter हो जाते हैं कहीं ना कहीं, और हम में सब में, जैसे हम में कहीं सब में थोड़ा थोड़ा कहीं ना कहीं कुछ नार्सिसिस्ट छुपा हुआ है, वैसे कहीं ना कहीं हम सब में थोड़ा सा imposter भी छुपा हुआ है।
नार्सिसिस्ट क्या है, बहुत जल्दी इस पे भी वीडियो आने वाला है। इसको और सबसे बड़ी बात जो लास्ट में बता रहा हूँ, इसलिए लास्ट में बता रहा हूँ ताकि इस पर आपका सबसे ज़्यादा अटेंशन रहे, कि अगर पास्ट में हमारे साथ कभी भी कुछ हुआ है, चाहे हमारी चाइल्डहुड मेमोरीज में हो, बचपन में हमारे साथ हुआ हो, पेरेंट्स की वजह से हुआ हो, सोसाइटी समाज की वजह से हुआ हो, या कुछ ऐसा गलत हमारे साथ हो गया हो जिसकी वजह से हमने एक अनवर्दीनेस की फीलिंग को डेवलप कर लिया, self-doubt को डेवलप कर लिया, तो एक बात याद रखना कि वो एक टाइम था जिस टाइम में किसी दूसरे की वजह से हमने अपनी मेंटल स्टेट को ऑल्टर किया, अपने स्किल्स और टैलेंट की वजह से नहीं हमारी मेंटल स्टेट ऑल्टर हुई है, किसी दूसरे के गलत बिहेवियर के कारण हुई है। एक्चुअल में तो हम डिजर्व करते हैं, एक्चुअल में तो हमारे पास वो सभी क्वालिटीज हैं, लेकिन किसी दूसरे की कही हुई बात को इतना ज्यादा दोहरा दिया गया कि हमने उसको मान लिया है। ऐसा ही होता है, बचपन में हमें जो चीज बता दी जाती है हम उसको मान लेते हैं। जैसे हम जिस घर में पैदा होते हैं वो रिलीजन को हम अडॉप्ट कर लेते हैं क्योंकि वो हमें बार-बार बताया जाता है तो हम मान लेते हैं। ऐसे ही कई बार ये सोचो कि हमारे साथ कुछ ऐसा बिहेव किया गया जिसकी वजह से मेरे माइंड ने ये मान लिया है कि मैं वर्दी नहीं हूं, मैं self-doubt क्रिएट करता हूं, अपनी सक्सेस को सैबोटाज करता हूं, हमेशा चीज़ों को परफेक्ट करने के चक्कर में लगा रहता हूं, फ्रॉडुलेंट का भाव मन में आता रहता है, सिर्फ इसी वजह से। और इन चीज़ों को दबाने की ज़रूरत नहीं है कि मेरे साथ ऐसा हुआ इसको सप्रेस कर दो, नहीं, अपने अंदर से बाहर निकालो। हुआ, मैंने बोला किसी के साथ शेयर करो, बात करो चार लोगों के साथ, कोई इंटेलेक्चुअल इंसान मिलता है उसको बताओ, कोई imposter syndrome के बारे में जानता है उसके साथ शेयर करो। और अगर दो लोगों की फीलिंग मिल जाए कि यार तुम्हारे साथ भी हुआ मेरे साथ भी हुआ, वेंट आउट करो दोनों मिलकर के। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है यार, है कि वो कौन से चैलेंजेस हैं जो एम्बिशियस लोग फेस करते हैं, हाई ड्रीमर्स फेस करते हैं, जो लाइफ में बड़ी तरक्की करना चाहते हैं, उनको बड़े चैलेंजेस होते हैं यार जो आम आदमी समझ ही नहीं पाता है। और इसके बारे में भी कोई बात नहीं कर रहा है, मैं करूंगा नेक्स्ट एपिसोड में, नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं। इसके लिए चैनल सब्सक्राइब कर लेना और आपकी जिंदगी खुशियों से भरी हो ये दुआ करता हूं। I wish you lots and lots of peace, tons of happiness and bundles of success in your life. Be happy, be alive.